सस्ता होगा सोना और चांदी, जानिए एक्सपर्ट राय। दोस्तों स्वागत है आपका namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मध्य प्रदेश के साथ साथ देश की सभी ताज़ा खबरों की। तो क्या अपडेट है, चलिए जान लेते हैं। और क्या सोना और चांदी सस्ता होने की बात कही जा रही है, जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे कि अपडेट रहे हैं आप देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट एवं अलर्ट। चलते हैं अपडेट की ओर। दोस्तों अमेरिका ईरान के बीच बढ़ती तनातनी पर गुरुवार को विराम लगा है। तनाव घटने की वजह से ग्लोबल मार्केट में सोने का भाव में जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है। विदेशी बाजारों में कॉमेक्स पर सोने की कीमतों में 1610 डॉलर प्रति औंस का उच्चतम स्तर छूने के बाद 1546 डॉलर प्रति औंस पर आ गए हैं। वहीं घरेलू बाजार में एमसीएक्स पर भी गोल्ड फ्यूचर की कीमतें सात सौ रुपये प्रति दस ग्राम पर गिर गई है। घरेलू मार्केट में भी सस्ता हो सकता है सोना। साल के पहले 10 दिन सोना पाँच दशमलव पाँच फीसदी बढ़ चुका है। आगे भी भाव में तेजी जारी रहने की संभावनाएं हैं, लेकिन गुरुवार को ग्लोबल मार्केट में आई सोने के भाव में बड़ी गिरावट से ट्रेंड हल्का पड़ता दिख रहा है। कमोडिटी एक्सपर्ट्स का मानना है कि दिल्ली सराफा बाजार में भी सोना सस्ता हो सकता है। बुधवार को दिल्ली सराफा बाजार में 10 ग्राम सोने की कीमत चार सौ पिचासी रुपये बढ़ गई थी। पिछले ट्रेडिंग सेशन के मुकाबले सोना इकतालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये से चढ़कर इकतालीस हज़ार आठ सौ दस रुपये पहुँच गया था। और सस्ता हो सकता है सोना। एक्सपर्ट्स के मुताबिक अमेरिका और ईरान के बीच तनाव घटने से दुनिया भर के शेयर बाजारों में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तनाव कम होने से भारतीय बाजारों में भी रौनक लौटी है और बीसीएफ और तीस शेयरों वाला प्रमुख बेंचमार्क इंडेक्स सेंसेक्स छह सौ अंक से ज़्यादा चढ़ गया है। वहीं निफ्टी भी करीब 200 अंकों को उछाल देने का मिला है। निवेशकों के रुझान को देखते हुए सोने की कीमतों में भी आगे गिरावट का रुख रह सकता है। एक्सपर्ट्स की माने तो तनाव घटने से निवेशक वापस इक्विटी बाजार में लौटेंगे, इसका असर देखने को मिलेगा। साथ ही क्यों गिरेगा सोना? दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड एटीएफ फंड एसपीडीआर की होल्डिंग ने भी बिकवाली शुरू की है। इसलिए माना जा रहा है कि सोने की कीमतों में गिरावट आ सकती है। जनवरी में अब तक का सोना पाँच फीसदी से ज़्यादा महंगा हो चुका है। साल 2020 के पहले 10 दिन में सोने का भाव पाँच दशमलव पाँच फीसदी बढ़ चुका है। घरेलू मार्केट में सोने के दाम बयालीस हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम पर रिकॉर्ड के स्तर पर पहुंच चुके हैं और इंटरनेशनल मार्केट में सात सालों के बाद सोने में रिकॉर्ड तेजी आई है। शहरों में सोने के भाव। दोस्तों दिल्ली में कल सोने की कीमत बयालीस हज़ार सत्तर रुपये तोला जहाँ पहुंची थी और जयपुर में दाम बयालीस हज़ार अस्सी रुपये दर्ज किए गए। मुंबई में कल सोना बयालीस हज़ार पंचानवे रुपये ट्रेड कर रहा था। वहीं लखनऊ में गोल्ड में थोड़ी नरमी देखने को मिली है और यहाँ सोने के दाम है इकतालीस हज़ार नौ सौ पचपन रुपये। बेंगलुरु में सबसे ज़्यादा कीमत है बयालीस हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो इस प्रकार से फिलहाल सोने और चांदी के भाव। और चांदी के रेट की बात करें तो चांदी भी जो है अपने उच्चतम स्तर पर चल रही है और सोने भी फिलहाल, परंतु जो एक्सपर्ट है उनका मानना है कि आने वाले समय में सोना सस्ता होगा, क्योंकि अब ईरान और अमेरिका के बीच तनाव कम होता दिख रहा है। तो लेटेस्ट अपडेट वीडियो को शेयर करें जैसे कि व्हाट्सएप फेसबुक पर, ताकि सब लोग जान सके लेटेस्ट अपडेट को रह सके देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट अलर्ट, सावधान एवं सतर्क।